नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे channel ATOZDISHES Usha korjani में। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया सी और हेल्दी रेसिपी, वो है oats upma. खाने में बढ़िया लगती है और बनाने में भी आसान है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं healthy and tasty oats upma. तो oats upma बनाने के लिए सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स देख लेंगे। यहाँ पे मैंने ले लिए हैं oats, ये करीब एक कप मैंने oats लिए हैं। फिर मैंने लिया है एक कप सूजी, फिर मैंने लिया है मटर, ये दो टमाटर को मैंने बारीक कट कर लिया है, छोटे टमाटर थे उसे मैंने बारीक कट कर लिया है। यहाँ पे मैंने एक बड़े प्याज को बारीक कट कर लिया है, दो हरी मिर्ची को मैंने इस तरह से कट कर लिया है। फिर मैंने ली है एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। फिर मैंने लिए यहाँ पे एक कटोरी दही, ये घर की दही है, आप मार्केट की भी ले सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे लिए है करीब सात से आठ काजू, जिसे मैंने इस तरह से टुकड़ों में कट कर लिया है। फिर मैंने लिया है यहाँ पे आठ से नौ कड़ी पत्ते, एक बड़ा चम्मच सफ़ेद उड़द की दाल। मसालों में मैंने लिया है यहाँ पे एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। फिर यहाँ पे मैंने लिया है नमक, एंड then फिर मैंने यहाँ पे ले लिया एक बड़ा चम्मच राई और एक चम्मच हींग। फिर मैंने लिया हरा धनिया। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस तरह से हम एक बर्तन ले लेंगे। अब इसमें पूरा पानी भर लेंगे और इसमें डाल देंगे मटर। अब पानी को हम उबालेंगे और साथ-साथ में मटर भी उसके साथ गल जाएंगे। तो गैस को ऑन कर दीजिए और ये उबलना शुरू हो जाएगा। फिर दूसरी साइड हम रख लेंगे एक कढ़ाई और उसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल। आप इधर घी भी ऐड कर सकते हैं। फिर हम डालेंगे इसमें राई और हींग। अब इसके अंदर ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच उड़द की दाल। इसे थोड़ा सा हम भून लेंगे इस तरह से चलाते हुए, करीब दो मिनट तक आपको भूनना है। तो यहाँ पे देखिए दो मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे कड़ी पत्ता, काजू के टुकड़े और इसे चलाते हुए फिर से हम भूनेंगे। थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा तब तक हम इसे भूनना है। करीब दो मिनट लगे हैं इसे हमें भूनने में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उड़द दाल और काजू दोनों का कलर चेंज हो चुका है, ये हो चुका है। अब इसके अंदर डालेंगे बारीक कट किया हुआ प्याज, हरी मिर्ची के टुकड़े और इसे चलाते हुए और हम भुनेंगे करीब तीन से चार मिनट।
आप ये जो oats upma है, इसे आप घी में भी बना सकते हैं। यहाँ पे हमने ऑयल यूज़ किया है। ऑयल करीब हमने दो बड़े चम्मच डाला है। आप घी भी दो या तीन चम्मच जितना आप डालना चाहे उतना डाल के आप कर सकते हैं। यहाँ पे हमने भून लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट और इसे फिर से हम चलाते हुए भून लेंगे। अदरक लहसुन की पेस्ट से टेस्ट और फ्लेवर दोनों ही बढ़िया आता है। तो करीब दो मिनट तक इसे भून लीजिए इस तरह से चलाते हुए। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो मिनट के बाद बारीक कट किए हुए टमाटर। ये करीब दो टमाटर है जिसे मैंने बारीक कट कर लिया था। अब इस तरह से चलाते हुए इसे हम तीन से चार मिनट तक और भूनेंगे। तो इस तरह से चलाते जाइए और इसे भूनते जाइए। तो देखिए यहाँ पे ये धीरे धीरे अच्छे से ये भूनना स्टार्ट हो चुका है और ये हो गया है। अब मसालों में हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर, फिर ऐड करेंगे हल्दी पाउडर और इसे फिर से चलाएँगे और एक मिनट तक फिर से इसे पकाएँगे। इस तरह से चला दीजिए और इसे एक मिनट तक आप पकाइए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी भी उबल चुका है और इसके अंदर जो मटर थे वो भी पक चुके हैं। अब हमारा ये मसाला सारा हो चुका था, पका लिया था। अब इसके अंदर डाल देंगे सूजी और इसे चलाते हुए करीब हम तीन से चार मिनट तक भुनेंगे। सूजी यहाँ पे मैंने एक कप सूजी ली है। इस तरह से डालने के बाद सारे मसाले सूजी में अच्छे से मिल जाए और ये सूजी को हमें तीन से चार मिनट तक करीब भूनना है। तो इस तरह से चलाते जाइए और इसे अच्छे से आपको भून लेना है। आप देख सकते हैं सूरी, सूजी ने सारे मसाले एब्जॉर्ब कर लिए हैं और ये भुनना भी स्टार्ट हो चुकी है। अब ये हो गया है, इसके अंदर हम ऐड कर देंगे oats. ये प्लेन oats है, आपको मार्केट में इजीली मिल जाएँगे। अब इस तरह से अच्छे से इन सबको आपको मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं सारे जो सूजी के मसाले थे ये oats में मिलना शुरू हो गए हैं। इस तरह से चलाते जाइए और इसे मिक्स करते जाइए। आप देख सकते हैं धीरे धीरे सारे oats मिक्स होते जा रहे हैं सूजी और मसालों के अंदर। तो इस तरह से आपको मिक्स करते जाना है और बीच बीच में इस तरह से थोड़ा आपको दबाते भी जाना है ये करछी की मदद से, ताकि जो थोड़े थोड़े इसमें लम्स हो रहे हैं वो टूट जाए इसकी मदद से, करछी की मदद से। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने सारा मिक्स कर लिया है और इसे भून भी लिया है। करीब इसे हमने तीन से चार मिनट तक और भूना था। अब यहाँ पे हम गैस को बंद कर देंगे, पानी और मटर पानी उबल चुका है, मटर पक चुके हैं। अब धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। आपको एक साथ पानी नहीं डालना है, धीरे धीरे करके डालना है और इस तरह से चलाते हुए आपको पकाना है। तो देखिए हमने धीरे धीरे करके पानी सारा डाल दिया है और इसे इस तरह से मिक्स करते जाएंगे और पकाते जाएंगे। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और इसे फिर से चलाते हुए हमें पकाना है। अब इसमें हमें ऐड करनी है दही, पर अभी पानी थोड़ा इसमें ज़्यादा है तो इसे हमें थोड़ा और कुक करना है। तो करीब इसे आपको चार से पाँच मिनट तक कुक करना है। फिर इसमें हम ऐड करेंगे दही। तो यहाँ पे चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं इसमें जो पानी था वो एब्जॉर्ब हो चुका है, थोड़ा अभी भी है, पर इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे एक कटोरी दही। ये घर की दही है, आप मार्केट की भी ले सकते हैं। अब अच्छे से चलाते हुए इसे मिक्स कर देना है और करीब इसे दो से तीन मिनट तक और आपको पका लेना है। तो इस तरह से चलाते जाइए और पकाते जाइए। तो यहाँ पे देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और हमारी जो ये उपमा है बढ़िया तरीके से पक चुकी है। अब गैस को बंद कर देंगे। आप देख सकते कितनी ये बढ़िया है। अब एक बाउल ले लेंगे और इसमें ये सारी उपमा डाल देंगे। जैसे हमने पानी में मटर डाल के उसे उबालने रखा था, आप उस वक्त गाजर भी डाल सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने सारी उपमा तैयार कर ली है। ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। तो लीजिए तैयार है बढ़िया सी हेल्दी और टेस्टी फुल, एकदम टेस्टफुल ये है oats upma. तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सूजी की उपमा तो हम खाते ही रहते हैं, तो इस तरह की भी उपमा ट्राई कीजिए और अपने डे को हेल्दी डे बनाइए। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो कैसी लगी है मुझे बताइए, अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ। Thank you for watching.